नमस्कार साथियों, आज हम कोरोना वैक्सीन जो अभी सभी के लिए लगाना सरकार ने शुरू किया है, उससे संबंधित जो आम जन के सवाल हैं, उनके, उन सवालों के प्रश्नों के उत्तर आपके साथ शेयर करेंगे। और साथियों, ये कोरोना वैक्सीन लगानी चाहिए या नहीं लगानी चाहिए, इसके बारे में भी हम आपके साथ संपूर्ण जानकारी शेयर कर रहे हैं। साथियों, मैंने जो ये कोवैक्सीन 17 फरवरी 2021 को लगाई थी और दूसरी जो डोज थी वो मैंने लगाई थी 19 मार्च 2021 को। तो साथियों, इससे संबंधित जो प्रश्न हैं आमजन के, उनके सवालों के उत्तर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो साथियों, सरकार ने 1 मई 2021 से 18 प्लस के सभी व्यक्तियों के लिए कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए घोषणा की है। तो साथियों, ये जो वैक्सीन है, ये दो प्रकार की वैक्सीन होती हैं। एक होती है कोवैक्सीन, एक होती है कोशील्ड। तो साथियों, ये सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि ये वैक्सीन लगाना ही है, क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक है। साथ में इससे प्रतिरोधक क्षमता शरीर की बढ़ जाती है। साथियों, वैक्सीन जब आप लगाते हैं तो इनसे संबंधित जो प्रश्न आपके मन में उठते हैं, उन प्रश्नों के उत्तर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो साथियों, पहला प्रश्न बनता है, किस उम्र के व्यक्ति कोरोना वैक्सीन लगा सकते हैं? तो साथियों, अभी तक सुरक्षा ट्रायल 18 वर्ष से अधिक उम्र में ही हुए हैं, तो 18 वर्ष से अधिक उम्र में टीका लगा लगाया जा सकता है। तो साथियों, टीका लगाने के लिए आपको सीधा केंद्र पर नहीं जाना है, आपको सबसे पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है। ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करें, इसका वीडियो हमने पहले ही बनाए हैं। और साथ ही यदि आप ने वो वीडियो नहीं देखा है तो हमारे डिस्क्रिप्शन में उसका हमने लिंक डाल दिया है। तो 18 से ऊपर जो भी व्यक्ति है वो टीका लगा लगा सकते हैं। अब दूसरा प्रश्न है, मैं कोरोना से संक्रमित होकर स्वस्थ हो चुका हूँ, क्या मुझे भी वैक्सीन लगाने की ज़रूरत है? तो हाँ, क्योंकि संक्रमण से रिकवर होने के बाद बनी एंटीबॉडी समय के साथ घटने लगती हैं, इसलिए टीका ज़रूरी है। क्या कमज़ोर इम्यूनिटी वाले मरीज या डायबिटीज़, कैंसर, एचआईवी मरीजों को भी टीका लगाया जा सकता है? तो हाँ, उपलब्ध कोरोना वैक्सीन इन सभी मरीजों में सुरक्षित है। इस टीके की मुझे कितनी डोज और कितने अंतराल में लेनी है? तो साथियों, इस टीके की आपको दो डोज लेनी है। ये लगभग आपको छः से आठ हफ्तों के अंतराल पर दूसरा वैक्सीन लगवाना है। क्या वैक्सीन का कोई साइड इफेक्ट झेलना पड़ेगा? तो साथियों, इसमें हल्का बुखार, इंजेक्शन की जगह पर दर्द और सूजन आने की संभावना रहती है। साथियों, आपको दो वैक्सीन लेनी है तो आपको हल्का बुखार रहेगा एक दो दिन तक, बाकी इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। मैं शुगर का मरीज़ हूँ, क्या मैं भी टीका लगा सकता हूँ? हाँ, शुगर के मरीज़ टीका लगा सकते हैं। और साथ ही आपको यदि चर्म रोग से संबंधित किसी प्रकार की शिकायत है तो आप अपने डॉक्टर से पहले सलाह लेकर ही ये वैक्सीन लगवाएँ। अगर किसी कारण से दूसरी डोज ना लगवा पाया तो क्या नुकसान होगा? तो हाँ साथियों, पूर्ण सुरक्षा के लिए दो डोज का सुझाव है। एक डोज से शरीर में एंटीबॉडी पूर्ण मात्रा में नहीं बन पाएगी, अतः दोनों डोज लगाएँ। और ये भी ध्यान रखना है, आपने सबसे पहले जो वैक्सीन लगाई है दूसरी भी वही लगाएँ। जैसे पहले आपने कोवैक्सीन लगाया है तो दूसरी भी आपको कोवैक्सीन ही लगाना है और कोशील्ड नहीं लगाना है। और यदि आपने पहली कोशील्ड लगाई है तो भी दूसरी आपको कोशील्ड लगानी है। क्या बाईपास सर्जरी और स्टेट लगे मरीजों में भी टीका सुरक्षित है? सौ फीसदी सुरक्षित है, आराम से लगवा सकते हैं आप। यदि भूलवश ठीक छः से आठ हफ्तों के अंतराल पर दूसरी दूसरी डोज नहीं लग पाई है तो इसे कब लगाएं? तो यदि आपको 28 दिन बाद या छः से आठ, तो आपको आप इसको बाद में भी लगा सकते हैं। जितना जल्दी याद आ जाए उतना आप लगवा सकते हैं। क्या गर्भवती महिला को टीका लगाया जा सकता है? अभी तक गर्भवती महिला के ऊपर ही ट्रायल से बाहर रखा गया है, तो गर्भवती महिला टीके की सेफ्टी डाटा उपलब्ध नहीं है, तो आप अभी गर्भवती जो महिला हैं वो अभी टीका ना लगाएं। क्या माहवारी के दौरान भी टीका लगा सकते हैं? तो बिल्कुल टीका लगा सकते हैं। क्या दो डोज के बाद भी बूस्टर डोज की आवश्यकता है? तो इस पर अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, अभी भी शोध का विषय है। दोनों डोज लगवाने के बाद कितने दिनों बाद मुझे कोविड संक्रमण से सुरक्षा मिल पाएगी? करीब दो हफ्ते एंटीबॉडी बनने में बनने में सेकंड डोज लगने से दो हफ्ते तक लग जाएंगे, तो आपको दो हफ्ते तक आपकी एंटीबायोटिक बनने में टाइम लगेगा। टीका लगते ही क्या सावधानी रखनी चाहिए? आधे घंटे तक टीकाकरण बूथ पर ही रुके ताकि सुरक्षित होने वाले साइड इफेक्ट का निदान हो सके। बुखार आने पर पैरासीटामोल का उपयोग करें या चिकित्सक से परामर्श लें। टीके की दोनों डोज लगवाने के बाद में कुछ भी करने की करने कहीं भी घूमने और मास्क नहीं लगाने की स्वतंत्र हूँ? बिल्कुल नहीं। आपको टीकाकरण के बाद भी कोरोना के तीन मंत्र मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग व हाथों की स्वच्छता का पूर्ण पालन करना है। तो साथियों ये प्रश्न थे, और भी यदि आपके कोई प्रश्न हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, हम आपको सलाह या सुझाव देने का प्रयास करेंगे। और साथियों आप JAIPAL SUCCESS POINT के यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें, जिससे आपको इस चैनल से वीडियो प्रसारित होने वाला का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त होगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।